आज हम आप लोगों के समक्ष दहेज के बारे में जो कहानी लेके चल रहे हैं सुनकर के आपको ये अवगत होगा कि हमारे हिंदोस्तान में दहेज के पीछे कितनी लड़कियों की जिंदगी को मौत में बदल दिया जाता है दोस्तों ये कहानी जो दहेज की आग आप लोगों के समक्ष लेके चल रहे हैं तो आजाएए दोस्तों कि जिला इसी बिजनाओर में राम गड़ी एक ग्राम उसमें एक गरीब था याद राम था नाम डिस्टिक बिजनाओर में राम गड़ी गाओं में याद राम नाम का एक गरीब आदमी रहता था जिसके घर में अकेली लड़की थी दौलत घर में नहीं थी बड़ाई गरीब था याद राम था नाम यार जो गरीबी में गुजर चलाता था जगपती नाम की थी नारी खेती से पेट पालता था जगपती नाम की थी नारी खेती से पेट पालता था याद राम जो बड़ा ही गरीब था बेचारा खेती से गुजर करता था उर्मिला नाम की बेटी थी मैं उसकी बात बताता हूं क्या हिंदुस्तान में आग दहेज की वो ही बात सुनाता हूं सादी के लाइक सुता भाई जब माने लली निहारी है पती अपने से यजवांगेन में नारीने गिराय उचारी है दोस्तों याद राम नाम का जो गरीब आदमी रहता था राम गड़ी गाउं में उसके घर में जो उर्मिला नाम की लड़की तो सुन्दर थी लेकिन दुख इस बात का था कि घर में दौलत नहीं थी और जब वो लड़की बड़ी हुई सादी के लाइक हुई तो एक दिन याद राम की पतनी ने उसे सला मिलाई और जब आप दिया के महराज एक बास सुनिये मेरी क्या कहने लगी स्रीमन के सुन लो पती प्राण प्यारे बोली के सुन लो पती प्राण प्यारे स्यानी है घर में मेरी लाडिली सुनिये पती प्राण प्यारे स्यानी है घर में मेरी लाडिली घर में अगर जबान लड़की कुवारी है तो परिबार बाले समाज के लोग भी ताहिना मारते हैं समाज के लोग पता नहीं कैसी कैसी बात हैं और बात दूसरी ये है जबान वेटी अगर घर में कुवारी है तो माबाप को देख के अपराद लगता है इसलिए तुम मेरी एक बात सुनो बेडी स्यानी चड़ी जबानी तुमने यादि विशारी बोली आरे बेडी स्यानी चड़ी जबानी तुमने यादि विशारी डालो भामर करो न देरी डालो भामर करो न देरी मानो सीखा हमारी मेरी अखियन के तारे श्यानी है घर में मेरी लाडिली ओ बेरी अखियन के तारे श्यानी है घर में मेरी लाडिली समझाए कि बोली है पती से महराज बेटी की साधी करो लेकिन एक बात का ध्यान रखना श्रीमन जी खेल जो है कोई एसो खेल ना है जो बना और दुबारा फिर बिगाड़ो फिर बना लो जिन्दगी का खेल है इसलिए रिष्टेदार मिलें बढ़िया जो इज़ति करें हमारी और मेरी बेटी है इकलवती मेरी बेटी जो इकलवती घर में रहे सुखारी भोग है कश्चना करा रे श्यानी है घर में मेरी लाडिली समझाय की बोली महराज ऐसी जगे अपनी लड़की की साधी करो जो हमारी बेटी की इज़त घर में हो रिष्टेदार बढ़िया हो परिबार शब्यतादार हो तो समझाय की वो याद राम अपनी पत्नी से बोले रहनी तो मैं नहीं पता बोले कैसे करों मैं साधी कोई नहीं अपना बें बिना दान दहेज के गोरी सब कोई ठुकरा बें मारे भूमे द्वारे द्वारे श्यानी है घर में मेरी लाडिली मेरे पती प्राण प्यारे श्यानी है घर में मेरी लाडिली और यादर हम समझाय के कहने लगे बिना तुम्हारे कहे यो प्यारी करनी चाही साधी दुख केबल जबात को है कि हम जहां कहीं जाते हैं बेटी का रिस्ता लेकिन कोई हमें द्वार पर नहीं टिकने देता प्यारी करनी चाही साधी लेकिन घोर गरीबी हम पर धन की भई बरबादी ब्रजेस तूटे सब सहारे श्यानी है घर में मेरी लाडिली अब तो टूटे सब सहारे श्यानी है घर में मेरी लाडिली घर में बैठाल के और जब पतनी समझाए कि जब बोली है कि महराज घर में लड़की अगर कौारी है तो ये गलत है तुम एक काम करो के हमारी पास में जितना भी जेबर है वो ले जाओ और जेबर ले जाए भे एक बाद में उसे बेंचो या उसे गिरमी रखो लेके लड़की की साधी करो ये बात जब सुनी है तो सल्हा मिलाई नारिशे करीन तनिक यबार करने साधी धीय की तुरत भवो तैयार झाल साधी कर वेकों घर से जितनी भी जेबर थे वो लेने के बाद और चलो है पैसा ले वेकों तो जेबर राथ सब हाथ ले नाई मिलो कचु और पन्ना लाल सेथ ढिंग पहुंच गओ बिजनौर शेथ पन्ना लाल के पास पहुंचे और जितना भी माल जेबर था पन्ना लाल के हवाले किया और एक बात कही भाईया पन्ना लाल सेथ से कही सेथ जी सुनियों बिनए हमारी है और धिय उर्मिला आंगन में घूमत अब ही मेरी क्वारी है भाईया आज वो गरीब आदमी बिटिया की साधी करवे कौँ और घर से जेबर रात सब लेके सेथ पन्ना लाल के पास पहुंचो और जबाब दो भाईया मेरे पैसा पास नहीं जो साधी दें रजाई है जेबर रात मेरो रख ली जो कव साधी देव करवाई है पन्ना लाल से जाए कि सलह मिलाई और जब आप दो कि भाईया तुम ऐसो करो जब रात को सब गिर्मी रखवे के बाद थोड़ी सी दौलत हमें देदो जासे हमाँ बेटी के हाथ पीले करें तो सेथ पन्ना लाल ने पैसा दिया और पैसा लेवे के बाद आज वो गरीब आदमी अपने परिबार के लोगों से आके मिला है और उनसे जब आत जब कई है कि चलो लड़का की तलास करेंगे लड़का की तलास करेंगे को चले हैं तो परिबारी जनय अपने साथ लगाए परिबारी जनय अपने साथ लगाए जिला मुरादाबाद बाद में आए पैसा लेकें परिबार के लोगन को संग लेकें मुरादाबाद जिला में गए महाराज पहुंची गए बेरंपुर में जाई लड़का देखन काजें पहुंचे धरम सिंग घर जाई राधर होनी है बलवान बुधि को चकर भारी है बाईया होनी है बलवान रे बुधि को चकर भारी है अब धेश सुनाया गारी है परिबार के लोगन को संग लेकें आज वो गरीब आदमी डिस्टिक मुरादा बाद में बैरंपुर गाउं में पहुंचें लोगों ने बताया कि बैरंपुर में जो धरम सींग रहते हैं उनका लड़का बड़ाई सुन्दर है पढ़ने लिखने में भी उस्यार है अच्छा परिवार है उसके साथ वपने अपनी इस लड़की का विभा करो और साधी करने के बाद तुम्हारी लड़की बड़े आनंद से रहेगी तो भाईयो सब की बात मानवे के बाद जब धरम सींग के घर पहुंचे हैं और जबाब दिया भाईया कि हम घर से हुए न माना और दर पर हो ग्यायाना तो धरम सींग कहने लगे आओ जणाब कहां से आए आओ जणाब कहां से आए काम काम ठिकाना हम घर से भए रवाना और दर पर हो ग्यायाना घर से हुए रवाना और दर पर हो गया याना धरम सींग ने प्यार से बैठा लो और बैठा ले एक बाद में पूछी कैसे आना हुआ सारी बात बताई लड़की का रिष्टा चाहे हम कहने लगा आरा लड़की का रिष्टा चाहे हम करके आए हैं आसा रिष्टा हो मंजूर हमें जो धरम सींग बोले रिष्टा हो मंजूर हमें जो ब्या कर दो अच्छा खासा आर का खुला से मांगो जी भर हो तरे समध्याना हम घर से भए रबाना और दर पर हो गया याना आ जनाब कहां से याए कहां मुकाम ठिकाना रे हम घर से भए रबाना और दर पर हो गया याना जब जबात कही कि हम अपनी लड़की का रिष्टा लेके आये हैं और तुम्हारी जो दैज की मांग है खेर मैं गरीब आदमी दैज देने के लायक तो नहीं हूँ तो धरम सींग कहने लगे देखो मेरा लड़का देखो उसके बाद साधी की बात जो है वो दान दहेज में मुझे क्या-क्या चाहिए क्या-क्या चाहिए तो वोला लेन देन में क्या चाहिए सो खोल बता दो शारी तुम्हारी डबल बैड टीवी इस्कूटर फ्रीज शेव चाहते हैं हम अरव साधी में धन खूब लुटाना धरम शिंग केने लगें और जनाब कहां से आये और जनाब कहां से आये कहां मुका मठिकाना रे हम घर से भए रबाना और दर पर हो गया याना दरम शिंग कहने लगे कि देखो घर ग्रस्ती की जितनी भी चीज है वो हमें सब चाहिए और साधी लड़का की करने के बाद आप यह सोचें कि साधी करने के बाद हम दे देंगे ऐसा कुछ नहीं होगा गरीब आदमी ने बहुत कुछ बिंती की लेकिन कहने लगे कि हमें दौलत में सब चीज चाहिए जितनी भी आप दौलत हमें देना चाहिए उतनी कम है हमारे लिए क्योंकि भाई लड़की बाला तो जितना दे उतना ही कम है लेकिन साधी जब पक्की कर दी गई बहां धरम सींगयों कहे भ्रात कि सुन्दर मेरा लड़का है है घर मकान खेती उससे इस बर्षभिये में पढ़ता है इसलिए डबल बैड टी बी स्कूटर डबल बैड टी बी स्कूटर पंखा बरतन अलमारी और जो भी आये संग मेरा सब की करना खा दिरदारी जो भी आये संग मेरा सब की करना खा दिरदारी जो भी आये संग मेरे सब की करना खा दिरदारी जो भी आये संग मेरे सब की करना खा दिरदारी सब बात तै करिकें जबाब दो है कि हमें साधी तो करनी है लेकिन हमारे साथ में जितने भी बरत बाले लोग आएंगे तो बरत की खा दिरदारी भी करना तुम्हें आबश्यक है बात दूसरी यह हमें इससे मतलब नहीं है कि तुम हमारी शेबा करो मतलब ये है कि हमारे साथ जितने भी लोग आए उनकी खुसा मत करना ये तुम्हारा धरम है साधी पकी भई और जितनी भी दौलत थी उस गरीब के पास में बहां ती और दौलत दैबे के बाद में जब अपने घर चला गया तो रामगड़ी में इधर साधी का दिन धीर धीरे नज़्दी का आने लगा तो नीरज दूला बन गयो जो धरम सींग का लड़का था नीरज दूला बन गयो लीनी संग बरात याद रामगर रामगड़ी पहुँची सभी जमात वो बरात नीरज की और जब चली है बैरमपुर से डिस्ट्रिक मुरादाबास से बिजन और जिला में रामगड़ी में जब याद राम के यहाँ पहुँची कि नीरज की आई बरतिया उर्मिला के दूलिया करकंगन सरम कुडु बिराजे करकंगन सरम कुडु बिराजे लागे सुन्दर सुरतिया पुर्मिला के दूलिया लागे सुन्दर सुरतिया बरत जब पहुँची लेकिन भाईया उस गरीब आदमी से गाउं के लोगों ने ये काग देखो तुमारी लड़िकी की साधी है और साधी रोर रोज तो नहीं होती अब तो परिबार बालों को समाज के लोग जितने भी है उन सब को खिलाना भी जरूरी है तो उससे इतना खर्चा करवा लिया जो साधी में देने के लिए कुछ नहीं सेस रहा सजी के दूला गया चाक में सजी के दूला ए सजी के दूला गया चाक में गयी है सजी के दूला निया उर्मेला के दूला रिया सजी के गयी है दूला निया गाबें गीत खुसी है सहेली आंगन में घूमे भमरिया उर्मेला के दूला रिया आंगन में घूमे भमरिया आंगन में साधी भाई, साधी हुईबे के बाद में संगई पिदा भई दुलहनिकी लोट के चली बरतिया, नीरज के दुवरिया लोट के गई ये बरतिया नीरज के दुवरिया, सज के चली नी बरतिया लोट के चली बरतिया नौजबान साथियो, आज जैसे ही साधी भाई और साधी हुईबे के बाद में गरीब के पास जितनी भी दौलत थी वो सब कुछ दहेज में दी और दहेज में दैबे के बाद में उर्मिला की जब संगई बिदा भाई और जब आप देयों है बहन जाओ कहने लगी बबुला की गली अन में मेरे संग संग खेली है मोई छोड़ी पिया संग में चली संग की सहेली है उर्मिला कुछ समझाई के एक लड़की बोली बहन करना हित माता से जो सास तुम्हारी है मती पती को धुकुराना मती पती को धुकुराना ये सीख हमारी है और समझाई किस रखिया बोली बहन घर बालों का आदर करना सास ससुर अपने पती की इज़त करना साथ ही साथ एक बात और ध्यान में रखना बाहर के लोगों से अतियादर करना है बाहर के लोगों से भी आदर करना है सब लोग करें इज़तू ये प्रजेश का कहना है समझाए कि जब आब दो है कि सहे ली जाओ ससुराल में जाकर के तुम सुखी रहना घर बालों का आदर करना भले ही तुमें तकलीब हो लेकिन तुम किसी मुशीबत को मुशीबत मत समझना कुछ लोग और आ गए और कहने लगे इसे जाने दो भई ससुराल तो जाना ही है कि मत ना रोको ना रोको ससुराल जाने दो ससुराल जाने दो इसे एक बार जाने दो अब ना रोको ना रोको ससुराल जाने दो और बोले असमा के चरणों में जोपड़ी से भबनों में जीवन इसको भिताने दो प्रीतम प्यारे संग सहारे का भी प्यार पाने दो प्रीतम प्यारे संग सहारे का भी प्यार पाने दो ससुराल जाने दो इसे एक बार जाने दो मत ना रोको ना रोको अब ससुराल जाने दो शंगई बिदा भई जाल्ड़ी दो अब बेदा होई बे के बाद में भाईया उर्मिला जब ससुराल में आई है तो छोड़ी के पी हर चली गरीब की लली न देर लगाई अहसी खुशी से बहूरे कैसा सुगहर में आई छोड़ी के पी हर चली गरीब की लली न देर लगाई न देर लगाई हासी खुशी से बहूरे कैसा सुगहर में जब आई और रहे प्रजेस पताई सुनो चितलाई सभा के भाई अब बहू देख बे कुनारी सभाई जुरी आई अब उर्मिला की साधी हुए बेक बाद में और जब ससुराल में पहुँची है इधर उदर से महला की ओरतें देखने के लिए आई हैं और ऐसा ही नहीं चारो तरब से लोग एकत्रित हैं आंगन में बड़ी प्रसनता है लेकिन उर्मिला के ससुराल के लोग उनके चेहरा पर उदाशी धरमशींग नीरज अर्थात उसकी सास ये सोच रहे हैं कि जितना दहेज बताया था वो तो नहीं दिया ना स्कूटर मिला ना लमारी मिली कुछ दिया ही नहीं अब हो ऐसो जब उर्मिला बहां रहने लगी भाईया लेकिन नीरज नाम का लड़का जो था वो अपनी पतनी से यानि उर्मिला से दूर दूर रहने लगा उससे उसने कोई बात नहीं की नाए नीर जने ध्यान रेके नारी पे जचु दिया नाए नीर जने ध्यान रेके नारी पे हाई दिया सोचे उर्मिला मन नहीं मन में कोन पाप मिल कियो उर्मिला की तरब ध्यान नहीं दिया उस लड़का ने महाराज प्यार से सैया बुलबायो हात जोड के उर्मिलाने फिर ऐसे समझायो दुलह कोन सी गलती बनी का एकों दूर भागी रहे हो सैया कोन सी गलती बनी का एकों दूर भागते हो और मिला जिस समय पूछने लगी है अपने पती से नीरस से कि महाराज ऐसी हमने कौन सी गंती की है या हमारे पिता जी से कोई भूल हो गई है अरे दहेज में जितना कुछ था और जो भी मेरे बाप के पास में था सब कुछ तुम्हें दिया गया आखिर हमसे कौन सी गंती बनी है जो तुम हमसे बोलते नहीं हो कहने लगा कमी एक है क्या तो ये कहती है कि हमारे पिता ने सब कुछ दिया तो तेरे बबुल ने तेरे बबुल ने तेरे बबुल ने कहा दियो सुने नादी मेरी समझाए के बोलो तेरे पिता ने तेरे पिता ने तेरे पिता ने कहा दियो सुनिनारी मेरी तेरे बबुल ने तेरे बबुल ने कहा दियो बोलो हमसे कही धनमाल मिलेगो पातन में बहकाई दियो सुनिनारी मेरी और सुन। हमरी न मानो तो मजिया से पूछो हमरी न मानो तो मजिया से पूछो मजियो को बहकाई ओ सुनिनारी मेरी तेरे बबुल ने कहा दियो सुनिनारी मेरी तेरे पितानी तेरे पितानी तेरे पिताने कहा दियो सुनिनारी मेरी तेरे पिताने कहा दियो के बल यही कहा नहीं तुम्हारे पिता ने मुझे कुछ दहेज में दिया नहीं और हमें तुमसे कोई मतलब नहीं हाद जोड़ी के बोली सुरीमन मैं मानती हूँ कि मेरे पिता के उपर गरीबी है और जो कुछ रह गया है दहेजे में दैबे को अपने पिता से कई के वे दोलत मंगबाई लें सारी करी कि अनादर में रोले क्यों करी रहे मेरी ख्वारी महराज तुरत ही कलमदान मंगबाई आँखे न यासू भरिके चिठिया लिखिये तुरत बनाए महराज तुरत ही कलमदान मंगबाई आँखे न यासू भरिके चिठिया लिखिये तुरत बनाए अब तो रोई रोई के पाती बबुला के काजे लिखि रहे हैं अब तो रोई रोई के पाती अपने पिता के लिए उर्मिला ने एक खत लिखा और सारी कहानी समझाए कि बहुम लिखी है कि पिता जी कि मेरे पिता प्रान प्यारे हुई रही है ख्वारी तेरी धीय की समझाए कि बहुत खत में लिखी है पती मेरो ना कदर करे करे ससुर मेरी ख्वारी लिखने लगी पती मेरो ना कदर करे करे ससुर मेरी ख्वारी बिना दहेज कसास हमारी रोज सुनाई रही गारी फूटे भाग्या हमारे तेरी धीँद फूटे भाग्या हमारे तेरी धीद की अपने दिल की कहानी और जितनी भी बाती वो सब कुछ लिखी पत्र पिता जी के लिए जब भेजा पहुंची पापी पढ़ी पिता ने तनिकन तेरे लगाई पहुंची पापी पढ़ी पिता ने तनिकन देर लगाई रुपिया पैसा लेकर जाके आगे कि सीध लगाई पहुंचो नीरज के द्वावे घ्वानी है तेरी याँ पर थी यकी खो पहुंचो नीरज के द्वावे भईया लड़की की चिठी जब पढ़ी उस पिता ने गरीबी में जब घर में कुछ नहीं था घर में जो कुछ भी था अनाज वो वेच करके और पैसा ले करके जब उस लड़का के घर पहुंचा करीह बिनती धर्म सिंग से दौलत दी हैं सारी पैसा देने के बाद में और दौनों हाट जोड़के का कि भीया माफ करो अभी मेरे पास कुछ नहीं है जब हम कुछ और पैदा कर लेंगे तब तुमारी दौलत तुमारे दहेज को दे देंगे करीह बिनती धर्म सिंग से दौलत दी हैं सारी दहेज के पीछे यजबिटिया की क्यों कर रहे हो पैसा पासना हमारे दोस्तों घर में अनाज जो था उसे बेच करके जो भी पैसा हुआ वो गरीब आदमी ले करके धर्म शींग के यहां बैरंपुर में गया और पैसा देने के बाद हाद जोड़ के बिनती की और यह कहा कि माफ करना जब कुछ और पैदा कर लेंगे तब फिर दे जाएंगे लेकिन हमारी बेटी को आप तकलीफ न दें जब वो अपने घर चला गया अब धर्म शींग और उनकी पत्नी यानि सास और ससुर तीसरा उसका पती इन सबने एक दिन सला मिलाई और मन में यह सोचने लगे कि इससे अच्छा तो यह है कि मर जाएं बिचार हिर्दय में कुछ और गूंज गई कि तीनों ने सलहा मिलाई है यबू जा घूनों पिया नकों आई है यबू कि तीनों ने सलहा मिलाई है जा घूनों पिया नकों आई है कै सेघ मरेगी लुगाई है कौं लेते बिया हु रजाई है यबू अब तो सलहा मिलाई और सोचने लगे कि कि आसी तरीका से यह लड़की मर जाती और जब यह लड़की मर जाती तो दूसरी साधी करती और साधी करने के बाद में धन-दौलत दहेज बहुत कुछ मिलता अब और मिला की सास जो थी यानि नीरच की मां बैठी कि आंगल में और सोचने लगी परमात्मां कि मर जाती जो घर में नारी सोचने लगी कि मर जाती घर में नारी तो मैं साधी और रचाई ले थी भगवान से बिंती कर रही है और सोच रही है कि परमात्मा जैका मुँ बुखारू तो नायाब जो जनती साधी न करती नारी उर्मिला जो मर जाती या हुई जाती बीमार में साधी और रचाती या हुई जाती बीमार में अब घर के चार सदसे चारों एकत्ते बैठे शाज सास ससुर पती तुसकी एक ननद सास ससुर ननती और उपती ने एक ही बात सभी के मत में देव जान से मारे तो दूसरों ब्याहर जाए लेऊंगी चारों ने मिलके सलह मिलाई और सलह मिलाने के बाद में भगतो इधर अरे नाई उरी मिलाने कछु जानी घर में बनी गई नई कहानी घर में बनी गई नई कहानी करी घर के बंद कि बार कि बार में दूसरों ब्याहर जाए लेऊंगी मरे जाती जाए घर में नावी श्रोताओ चारों ने मिलकर के सलह मिलाई और सलह मिलाई बे के बाद में घर के किबार बंद किये और दहेज की चाहत में आज उस गरीब की लड़की को मार डालने के लिए उद्दत हुए उर्मिला कों प्यार से भीतर लई बैठारी चारों अंदर घुशी गए कीने बंद किबार उसके बाद तेल की कटी हाथ ले आई छोटी नंद दिया सलाई हाथ ले कर कमरा कों बंद जब हाथ में तेल की कटी लेकर कि उसकी नंद आई और ये कहा कि मारो इसे तो आग लगा कर कि मारो चारों के बीचा में फसी भई दुखी आयती मन घबलाई है कोई नई अपनो जब देखो तब दीनो रुधन मचाई है स्रोतव दहेज के पीछे क्या है गरीबों की लड़कियों की हालत दहेज के चाहने बालों की बदलत के इस तरह से आज गरीबों की बेटियों की दुर्दसा है जब उन चारों ने कमरा में बंद कर लिया उसे जब अपना कोई नहीं दिखाया तो वो रोने लगी अपनी सास्व बिंती करके कहने लगी मा मैं जाई कि पीहर में बबुल से खेती तक विकवा हूँगी जाई कि पीहर में बबुल से खेती तक विकवा हूँगी और दान दहेज मिलो ना बासे लोटी के घर में लया हूँगी रोरो करिके बिंती करने लगी मा तुम मुझे छोड़ दो तुमारे दहेज में जो भी चीज बाकी है मैं जा करके अपने पेता से खेती तक विकवा दूँगी अगर बासे दहेज नहीं मिला तुम्हें लोट के नहीं आऊँगी तुम अपने पुत्र का विभा कर लेना अपने पुत्र की सोन सो कसे करियो मात शगाई है पेर पकड़ी ले सैया के निकली जो हमें बचाई है घबड़ा घबड़ा करके इधर उधर सबसे बिंती करके बार बार कहने लगी है कि आप हमें छोड़ दीजिये मैं अपने पिता जी से कह करके दौलत लेके आऊँगी अगर कुछ न मिला तुम्हें लोट करके घर में नहीं आऊँगी फिर तुम्हें अपने पुत्र का दूसरा बिभा कर लेना लेकिन स्रोता हो एक भी बात उसकी नहीं सुनी जब कुछ नहीं सुना बार बार वो बिंती कर रही है लेकिन सुनी न एक पुकार रे कर बिनती गई हार रे कोई न मेरो इहां दिखाबे रोती उर्य मिला नार रे आप क्या हुआ आरे हात में कटी लई सास ने उपर दई फेलाई है एक सुनी ना बिन नारी की रहे प्रजेस बताई है धेंग ठाडो भर तार रे सासु रही जाकी मार रे आपनो कोई न घर में दिखाबे रोती उर्य मिला नार रे पिल बिलाई पिल खाई नार ना तया हिर दे में आई है दिया सलाई हात उठाई दीनी आगी लगाई है बिल बिलाई पिल खाई नार ना तया हिर दे में आई है दिया सलाई हात उठाई दीनी आगी लगाई है रोबती खाती पचार रे घर के बंद किवार रे अपनों ना कोई बहाँ दिखा बे रोती उरी मिला नार रे दोस्तों जब मिट्टी का तेल शरीर पड़ डालने के बाद में आग लगा दी आग लगाने के बाद में जब वो लड़की तड़ फड़ाने लगी रोने चिलाने लगी दर दर कमरा में भागने लगी लेकिन के बाद बंद सब लोग देत धिकार रे दीने जो लम गुजार रे अपनों ना कोई बहाँ दिखा बे रोती उरी मिला नार रे दोस्तो जब रोने चिलाने की आबाज पडोसियों ने सुनी है तो पडोसी सब भाग भाग करके इदर उदर से कूद गए और उसे अधजला निकाला अधजला निकालने के बाद में जिंदा वो लड़की जब निकाल ली उसमें से लेकिन तब तक कि पहुची थाने में खबरीया चले दरोगाजी पहुंती थाने में खबरीया चले दरोगाजी लागी खबर करीना देरी लीने संग सिपाही और पहुचे जाय ग्राम पैरं पुर्तन कन तेर लगाई पकड़ी आगे की डगरीया जले दरोगा जी पहुंची थाने में खबरीया जब दरोगा जी शिपाईयों को साथ लेके वहाँ पहुंच गए आरे साससुरनन दी और नीरज चारोल बंद पाई सास सुर्नन दी और नीरज चारो लए बंध पाई अद जला उर्मिला निकाली जुक्रा लोग लुगाई पानी भरी कडार गगाजी या चले दरोगाजी पहुंजी थाने में दरोगाजी ने उस लड़की को जाकर के जब बचाने का प्रयास किया और नगर के लोग बाग इधर उतर से एकत्रित हैं लेकिन चारो को पकड़ लिया और चारो को पकड़ वे के बाद में गाली नगर निबासी दे रहे दहज के पीछे मारी सभी नगर निबासी दरोगाजी को समझाते हैं एक गबाही नगर निबासी दे रहे दहज के पीछे मारी कई बार जाने घर में से अपनी बहु निकारी सब कोई कहे जब बुरी महरिया चले दरोगाजी जब पहुँची थाने में खबरिया दोस्तो अब जला जब उस रड़की को निकाला तो दरोगाजी सब के बयान लेने के बाद और उस रड़की से कहने लगे कि बताओ तुमारे साथ क्या हुआ मरती हुई स्वांसों में उस रड़की ने एक बात कही और समझा करके सारी कहनी दरोगाजी से कहने लगी कि दरोगा जी मेरे सास ससुरने और कर कमरा में बंद तेल की कटी लेके आई मेरी छोटी नंद हाथ लेकी दिया सलाई कि जिन्दा दई जलाई मरती हुई स्वासों में उस लड़की जिन्दा दई जलाई मरती हुई स्वासों में उस लड़की ने बयान देते हुए दरोगा जी से समझहा कर के कहा दरोगा जी मेरे सास ससुरने कर कमरा में बंद तेल की कटी लेके आई मेरी छोटी नंद हाथ लेकी दिया सलाई जिन्दी में आग लगाई हाथ लेक दिया सलाई जिन्दा दई जलाई